Please subscribe and press the bell icon for more content.
Hi everyone, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो पर। तो दोस्तों आज के वीडियो पर हम लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड का lesson 36 पर है। अभी तक आप लोगों ने lesson 35 तक का वीडियो नहीं देखे तो आई बटन पर जाकर देख सकते हो, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियो का प्लेलिस्ट है दोस्तों, वहाँ से आप जाकर बड़ी आसानी से देख सकते हो। तो दोस्तों बढ़ते हैं आज के लेसन की तरफ। आज के लेसन पर हम लोग माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड पर किस तरीके से restaurant menu card design करेंगे, तो वीडियो पर बने रहिए अंत तक। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिए। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक जरूर कर लीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2019 वर्जन है। अगर आपके पास जो भी वर्जन का माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड है भी तो आप यहाँ पर बड़ी आसानी से किसी भी तरीके का डिजाइन वगैरह क्रिएट कर सकते हो। सबसे पहले आपको यहाँ पर menu card design करने के लिए यहाँ पर पेज क्रिएट करना पड़ेगा। पेज क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको लेआउट के अंदर क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए, और लेआउट के अंदर क्लिक करने के बाद साइज के अंदर क्लिक करते हुए मैं यहाँ पर ए फाइव साइज का एक पेज क्रिएट कर लेता हूँ। ये menu card का ही पेज साइज है दोस्तों, कुछ भी दिक्कत वाली बात नहीं है, सिर्फ छोटा पेज है। मैं सिंपली इसको ए फाइव साइज को क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए ए फाइव साइज आ चुका है। अब मैं इसको नैरो करूँगा मार्जिन, आप जो भी मार्जिन वगैरह करना चाहते हो तो यहाँ से कर सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं है। और सबसे पहले मैं यहाँ पर कुछ डिजाइन वगैरह क्रिएट करूँगा, उसके लिए तो मैं यहाँ पर इंसर्ट के अंदर क्लिक करूँगा। मैं यहाँ पर और एक पेज इंसर्ट करूँगा दोस्तों, कंट्रोल इंटर प्रेस करते हैं, ये फ्रंट है ये बैक है, बैक टू बैक यहाँ पर मैं menu card design क्रिएट करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए, और उसके बाद यहाँ पर मैं एक इंसर्ट के अंदर क्लिक करते हुए एक शेप्स यहाँ पर क्रिएट करूँगा। यहाँ पर ये रेक्टेंगल शेप्स भी मैं यहाँ पर क्रिएट कर सकता हूँ, कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैं ड्रॉ कर लेता हूँ रेक्टेंगल शेप, कुछ ये वाला रेक्टेंगल शेप्स दोस्तों, और इसको मैं इस तरीके से यहाँ पर ड्रॉ कर लेता हूँ। आप इसी तरीके से बिल्कुल ड्रॉ कर सकते हो दोस्तों, दिक्कत वाले बात नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ रखता हूँ। रखने के बाद दोस्तों मैं इस शेप्स को थोड़ा सा कलर ग्रेड करूँगा। सबसे पहले तो इसका आउटलाइन नो करूँगा और यहाँ पर इसको कलर ग्रेड करूँगा। राइट क्लिक करते हुए फॉर्मेट शेप्स के अंदर क्लिक करते हुए मैं यहाँ पर फिल ग्रेडियंट फिल, यहाँ पर मैं प्रीसेट ग्रेडियंट पर जाकर इस तरीके का येलो टोन वाला इसको डिलीट करता हूँ, ये वाले ग्रेडियंट को, और यहाँ पर मैं डार्क येलो ये वाला येलो सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं यहाँ पर लाइट येलो सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसके बाद यहाँ पर रेडियल के जगह मैं यहाँ पर लीनियर कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके का लीनियर इफेक्ट बना लेता हूँ और इसको थोड़ा सा यहाँ पर मैं एडजस्ट वगैरह करूँगा। एडजस्ट वगैरह करने के बाद दोस्तों देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर क्रिएट हो चुके हैं। अब मैं सिंपली यहाँ पर फिर से एक यहाँ पर शेप्स ड्रॉ करने जा रहा हूँ। उसके लिए आप जो भी यहाँ पर जिस तरीके का शेप्स भी ड्रॉ कर सकते हो, अब यहाँ पर इसी शेप्स को यूज करते हुए भी आप इसको एडजस्ट वगैरह कर सकते हो। इस तरीके से आप यहाँ पर डिज़ाइन वगैरह बना सकते हो। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर रख देता हूँ। रखने के बाद इस शेप्स को मैं यहाँ पर फिर से कलर लीनियर यहाँ पर चूज करूँगा। डायरेक्शंस मैं यहाँ पर चेंज करने जा रहा हूँ। अभी मैंने ये वाला डायरेक्शन लिया था, अब मैं ये वाला डायरेक्शन ले रहा हूँ और इसको मैं यहाँ पर सेंड बैकवर्ड कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर डिजाइन क्रिएट हो रहा है। इसको आप थोड़ा सा ऊपर के तरफ रखने चाहते हो तो भी रख सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इसको ढेर सारे डिजाइन वगैरह क्रिएट कर सकते हो। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पर ये वाला ही कलर क्रिएट कर चुका हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से क्रिएट हो चुका है। इंसर्ट के अंदर क्लिक करता हूँ और शेप्स के अंदर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं इस तरीके से रेक्टेंगल यहाँ पर सेलेक्ट करने जा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ढेर सारे रेक्टेंगल टूल है दोस्तों शेप से। मैं ये वाला रेक्टेंगल शेप्स यहाँ पर सेलेक्ट कर रहा हूँ। तो इसको यहाँ पर इस तरीके से रोटेट कर ले रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए रोटेट करने के बाद इसको मैं यहाँ पर फिल कर रहा हूँ। तो ध्यान से देखिए यहाँ पर मैं फिल करता हूँ और फिल करने के बाद इसको मैं सेम वही वाला कलर दे दूंगा, सेम ये वाला, और इफेक्ट नो आउटलाइन। और इसी शेप्स को कंट्रोल डी करते हुए इसको मैं यहाँ से ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको मैं थोड़ा सा सेंड बैकवर्ड कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको इस तरीके से एडजस्ट करता हूँ। एडजस्ट करने के बाद दोस्तों इतना तक ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इंसर्ट के अंदर क्लिक करते हुए शेप्स और यहाँ पर फिर से ट्रायंगल शेप्स यहाँ पर सेलेक्ट करता हूँ कुछ इस तरीके से। इसको मैं यहाँ पर रोटेट कर लेना हूँ इस तरीके से और यहाँ पर इसको फिल करता हूँ। फिल करने के बाद इसको आप थोड़ा सा इधर उधर यहाँ पर बड़ा और छोटा कर सकते हो इस तरीके से और यहाँ पर इसको ऐड कर सकते हो। दिक्कत वाले बात कुछ भी नहीं है दोस्तों, आप इसको बड़ी आसानी से एडजस्ट वगैरह करते हुए यूज कर सकते हो। इसको इफेक्ट नो कर सकते हो। इसको कलर वगैरह आपको ग्रेड करना है तो यहाँ से कलर ग्रेड वगैरह आप कर सकते हो। और इसको तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और इसको कलर दे दूँगा ये वाला ब्लू और यहाँ पर मैं इसको कलर दे दूँगा ये वाला ग्रीन वगैरह, इस तरीके का एक कलर वगैरह क्रिएट कर लेता हूँ। थोड़ा सा इसको नीचे कर लेता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से इतना तक ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। तो इसको मैं क्लोज करता हूँ। अब मैं यहाँ पर सिंपल यहाँ पर एक पिक्चर्स ऐड करने जा रहा हूँ। उसके लिए इंसर्ट से पिक्चर्स यहाँ पर देखिए और उसके बाद यहाँ पर मैं डी ड्राइव के अंदर पिक्चर्स मेरे पास है दोस्तों, ढेर सारे इमेजेस है। मैं यहाँ पर इस वाले इमेजेस को सेलेक्ट करने जा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए फूड वाले इमेजेस ढेर सारे हैं। मैं फ़िलहाल के लिए यहाँ पर ढेर सारे फूड है। मैं, आ, मैं कुछ यूनिक सा फूड यहाँ पर सेलेक्ट करने का यूज़ करूँगा दोस्तों। तो यहाँ पर मेरे पास फूड तो फॉर एग्जांपल के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर ये वाला फूड सेलेक्ट कर लेता हूँ इंसर्ट, और इसको रैप टेक्स्ट के अंदर क्लिक करता हूँ इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, और यहाँ पर इस तरीके से इसको बड़ा करने का ट्राई करूँगा। तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह भी इस तरीके से कर सकता हूँ, दिक्कत वाली बात नहीं। इसका आप थोड़ा सा बोल्ड बड़ा वगैरह कर सकते हो और इसको सेंड बैकवर्ड करते हुए आपको इस तरीके से सेंड बैकवर्ड करते हुए आपको पीछे रखना है दोस्तों। इस तरीके से आप रख सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं है। आप इसको थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह करना चाहते हो तो भी दिक्कत वाली बात नहीं। इस तरीके से आप एडजस्ट वगैरह करते हुए यहाँ पर कुछ इमेज वगैरह आपको नज़र में ला सकते हो। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ इस तरीके से <clears throat> एडजस्ट वगैरह करते हुए यहाँ पर आपको इस इमेज को सेट करना है। तो मैंने यहाँ पर कुछ इमेजेस सेट कर चुका हूँ दोस्तों। अब यहाँ पर थोड़ा सा Menu Design जैसा ही नज़र आ रहा है और उसके बाद यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ मेनू रेस्टोरेंट। तो यहाँ पर मैं इंसर्ट के अंदर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं वर्ड आर्ट के अंदर क्लिक करता हूँ, वर्ड आर्ट स्टाइल वन के अंदर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहले इसको वर्ड आर्ट सेलेक्ट कर लेता हूँ, क्लियर, नो स्पेसिंग और यहाँ पर मेनू। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर कैपिटल लेटर में टाइप कर लेता हूँ और इसको कंट्रोल ए करते हुए यहाँ पर मैं फॉन्ट सेलेक्ट करता हूँ, ये वाला आकू कामू सेम ये वाला फॉन्ट सेलेक्ट करता हूँ और इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से मैंने इसको बड़ा कर चुका हूँ। तो इसको थोड़ा सा छोटा वगैरह आप करना चाहते हो तो कर सकते हो, दिक्कत वाले बात नहीं। इसको मैं यहाँ पर कर रहा हूँ और इसको अलाइजमेंट यहाँ पर मैं सेंटर कर रहा हूँ और इसको इसी टेक्स्ट को कंट्रोल डी यानी कि कंट्रोल शिफ्ट होल्ड करते हुए इस तरीके से भी आप यहाँ पर कॉपी कर सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर रेस्टोरेंट टाइप करना है, रेस्टोरेंट। और उसके बाद इसी शेप्स को, इसी टेक्स्ट को आप थोड़ा सा बड़ा करना चाहते हो तो बड़ा भी कर सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको यहाँ पर इसको आ, सेट करना है। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं इसको कलर वगैरह दूंगा दोस्तों। यहाँ से मैं ये वाला सॉरी यहाँ से मैं ये वाला कलर वगैरह इसको फिल करूँगा और इसको कलर वगैरह दूंगा। ये वाला कलर वगैरह आपको जो भी कलर वगैरह पसंद है यहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद इसको अलाइनमेंट सेंटर करता हूँ दोस्तों, सेंटर है, सेंटर ही है। और अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा कुछ एक इमेजेस वगैरह इंसर्ट करना चाहूँगा। तो यहाँ पर मैं लाइक इस वाला इंसर्ट करना चाह रहा हूँ, wrap text in front of text, ये वाला पिज़्ज़ा थोड़ा सा मैं इसको यहाँ पर छोटा करते हुए यहाँ पर इसको सेट करना चाह रहा हूँ। इसी को कंट्रोल शिफ्ट होल्ड करते हुए इसको मैं थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से इतना तक ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। इसको थोड़ा सा ऊपर और इसको यहाँ पर मैं रखता हूँ और इसको मैं एडजस्ट वगैरह कर रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से मेनू रेस्टोरेंट यहाँ पर ऊपर का हिस्सा बंद करता है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर नीचे के हिस्सा बनाने के लिए, नीचे के पार्ट बनाने के लिए सिंपली इसको क्लिक करता हूँ, कंट्रोल डी करता हूँ डुप्लीकेट, और यहाँ पर लेकर आता हूँ और इसको मैं रोटेट वगैरह करता हूँ।
सबसे पहले तो मैं इसको इस तरीके से ये रोटेट ये कर लेता हूँ और उसके बाद इसको नीचे रखता हूँ कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर ये वाला इसको यहाँ पर रख देता हूँ और रखने के बाद सिंपली इसी शेप्स को कंट्रोल डी करते हुए डुप्लीकेट करता हूँ और यहाँ पर इसको थोड़ा सा बड़ा करते हुए इसको मैं यहाँ पर एडजस्ट कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पर मैं सेंड बैकवर्ड कर रहा हूँ इसको। और यहाँ पर कलर वगैरह आपको देना है तो राइट क्लिक करना है, सेम ये वाला इफेक्ट इसको अंदर यहाँ पर क्रिएट करना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से बंद कर तैयार हो चुका है। और उसके बाद आपको यहाँ पर किसी भी कलर वगैरह बनाने हैं तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। उसके लिए मैं यहाँ पर इंसर्ट और शेप्स, यहाँ पर मैं ये वाला शेप्स लेता हूँ रेक्टेंगल, और यहाँ पर इसको ड्रॉ करता हूँ। ड्रॉ करने के बाद सेंड बैक कर लेता हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर इतना तक ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर इसको ग्रेडियंट कलर फिल करूँगा दोस्तों। यहाँ पर जाकर ग्रेडियंट कलर में यहाँ पर इस टाइम ये वाला कलर और इस टाइम ये वाला कलर, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके का ग्रेडियंट है दोस्तों। लीनियर में यहाँ पर लीनियर थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह कर रहा हूँ। तो यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर इतना तक ये प्रोसेस करूँगा। तो अब मैं यहाँ पर एक ट्रायंगल डिज़ाइन करने जा रहा हूँ। उसके लिए मैं यहाँ पर इंसर्ट के अंदर क्लिक करते हुए शेप्स के अंदर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर मैं फ्री फ्रॉम शेप्स क्रिएट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से फ्री फ्रॉम शेप्स यहाँ पर क्रिएट करना जा रहा हूँ। थोड़ा सा इसको डिलीट करता हूँ और इस तरीके से फ्री फ्रॉम शेप्स यहाँ पर मैंने क्रिएट कर चुका हूँ। इसको मैं व्हाइट कलर दूंगा, इसको आउटलाइन नो करूँगा। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पर डिज़ाइन क्रिएट हो चुका है। इसको आप ग्रेडियंट कलर वगैरह आपको देना है तो आप यहाँ पर दे सकते हो वाइट, और इसको यहाँ पर डार्क ग्रे वगैरह इस तरीके का, और इसको रेडियल वगैरह इस तरीके से आपको करना है तो यहाँ पर भी आप कर सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं है। थोड़ा सा इसको और डार्क वाला कलर लेना चाहते हो तो यहाँ पर ले सकते हो। इसको आप थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह करते हो इसको आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। इसको थोड़ा सा मैं मेंटेन वगैरह करता हूँ। एडिट शेप्स के अंदर क्लिक करता हूँ, एडिट इसको थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये भी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब मैं सिंपली यहाँ पर कुछ शेप्स वगैरह क्रिएट करूँगा। फिर से इंसर्ट के अंदर क्लिक करते हुए यहाँ पर मैं ये वाला शेप्स क्रिएट करने जा रहा हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से, और इसको मैं यहाँ पर थोड़ा सा नीचे के हिस्सा बना रहा हूँ दोस्तों, इसलिए यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा एडजस्ट वगैरह कर रहा हूँ। इसको तो मैं रोटेट करता हूँ इस तरीके से और यहाँ पर इसको सेट करता हूँ और इसको यहाँ पर रख देता हूँ। थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट करता हूँ।
और इसको यहाँ पर मैं आउटलाइन नो करूँगा और ये इस वाले डिज़ाइन को मैं यहाँ पर, इस शेप्स को मैं यहाँ पर थोड़ा सा ग्रेडियंट कलर ही फिल करूँगा, ये वाला ही मुझे बेटर लग रहा है। और इसके बाद सी को कंट्रोल डी करते हुए यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ और इसको यहाँ पर रखता हूँ और इसको डायरेक्शन चेंज करता हूँ, ये वाला डायरेक्शन, और इसको सेंड बैकवर्ड करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से डिज़ाइन बनकर तैयार हो चुका है। अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक डिज़ाइन के लिए यहाँ पर एक यूनिक सा पिक्चर सेट करना चाहूँगा। तो यहाँ पर ये वाला पिक्चर्स यहाँ पर इंसर्ट कर रहा हूँ दोस्तों, wrap text in front of text, और इसी पिक्चर्स को यहाँ पर मैं इस तरीके से सेट कर रहा हूँ। सेट करने के बाद इसको थोड़ा सा छोटा कर रहा हूँ, यहाँ पर रख रहा हूँ, और उसके बाद इस इमेज को मैं यहाँ पर इस तरीके से सेट कर रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, और उसके बाद यहाँ पर कुछ एक डिज़ाइन क्रिएट करना चाहूँगा, इंसर्ट ट्रायंगल, कुछ इस तरीके का यहाँ पर एक शेप्स ड्रॉ कर रहा हूँ और इसी शेप्स को मैं यहाँ पर थोड़ा सा पीछे रखता हूँ, इस वाले कलर को वाइट देकर नो आउटलाइन, और इसको सेंड बैकवर्ड करते हुए कुछ इस तरीके से यहाँ पर डिजाइन इस शेप्स का बना लेता हूँ दोस्तों। यहाँ पर देखिए, और उसके बाद आपको जो भी टेक्स्ट वगैरह है आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, जो भी आपका आइटम वगैरह है तो यहाँ पर आप बड़ी आसानी से ऐड कर सकते हो। इसके लिए तो मैं यहाँ पर सबसे पहले इंसर्ट के अंदर क्लिक करता हूँ, शेप्स, और यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स, और इस तरीके से यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करता हूँ। तो इतना तक यहाँ पर देखिए, और उसके बाद इस शेप्स को थोड़ा सा छोटा करता हूँ। आपको जो भी यहाँ पर टेक्स्ट वगैरह है आप यहाँ पर बड़ी आसानी से ऐड वगैरह कर सकते हो। उसके लिए तो सबसे पहले आपको नो स्पेसिंग करने का ज़रूरत है दोस्तों। और उसके बाद यहाँ पर आपको जो भी आइटम वगैरह है यहाँ पर ऐड करना है। आपको यहाँ पर मैं टाइप कर लेता हूँ नेम आइटम हियर, और उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पर टैब बटन प्रेस करते हुए आपको यहाँ पर इसका कितना प्राइस है आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पर टेन डॉलर टाइप कर रहा हूँ। और उसके बाद इस शेप्स को आप नेम ऑफ आइटम हियर, आप यहाँ पर जो भी आइटम आपको है आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। मैं इसको टैब बटन प्रेस करते हुए एडजस्ट कर रहा हूँ और इसको फॉन्ट थोड़ा सा बड़ा कर रहा हूँ, मिनिमम ट्वेल्व फोर्टीन के आसपास, ताकि दिखने में अच्छा और खूबसूरत लगे दोस्तों। और यहाँ पर देखिए, इसके बाद आपको इसी शेप्स को यहाँ पर कंट्रोल सी करते हुए, और उसके बाद यहाँ पर मैं मेरे पास एक कुछ टेक्स्ट है दोस्तों, मैं ये वाला टेक्स्ट यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा थोड़ा डिज़ाइन के लिए, डिज़ाइन अच्छा बनाने के लिए, लाइक यहाँ से यहाँ तक कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पर इसको इसको फॉन्ट छोटा कर रहा हूँ मिनिमम 11 के आसपास, और यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ। तो इसको तो मैं सबसे पहले यहाँ से यहाँ तक डिलीट कर लेता हूँ और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से बंद कर तैयार हो चुका है। अब आपको इसी शेप्स को थोड़ा सा बोल्ड वगैरह करना है तो टेक्स्ट को बोल्ड करना है तो यहाँ से कर सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं। इसी शेप्स को, इसी टेक्स्ट को आप कंट्रोल सी कर लीजिए और यहाँ पर आप एक बार इंटर कर लीजिए, पेस्ट कर लीजिए और फिर से एक बार इंटर पेस्ट। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरीके से कंप्लीट हो चुका है टाइप। अब इसको मैं सबसे पहले तो outline no, shape fill colour no, आपका जो भी फॉन्ट कलर वगैरह है तो कंट्रोल ए करते हैं। इसको तो मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ ये वाले शेप्स को, इसको थोड़ा सा एडजस्ट करूँगा। ये वाले शेप्स मुझे थोड़ा सा छोटा करना है, इसको मैं एडजस्ट करते हुए तो यहाँ पर देखिए, और उसके बाद इसको थोड़ा सा एडजस्ट करता हूँ और इसको कलर वगैरह दूंगा दोस्तों। यहाँ से वाइट कलर, सबको वाइट करूँगा और ये कलर मैं यहाँ से येलो करूँगा, ये वाला। आपको जो भी कलर वगैरह पसंद है यहाँ से आप यूज कर सकते हो इस तरीके से सेलेक्ट करते हुए। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए इस तरीके से मैंने menu card design कर चुका हूँ दोस्तों। आप भी इसी तरीके से menu card design कर सकते हो। मैं यहाँ पर फूड नेम टाइप करूँगा, उसके लिए ये वाला शेप से यहाँ पर टेक्स्ट क्रिएट करता हूँ, कंट्रोल डी डुप्लीकेट, और इसको मैं थोड़ा सा नीचे लेकर यहाँ पर इस वाले पेज पर यहाँ पर मैं फूड नेम, तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से सेट करता हूँ और यहाँ पर मैं इसको अंडरलाइन यूज़ करता हूँ, थोड़ा सा फॉन्ट छोटा करता हूँ। यहाँ पर आपको जो भी फॉन्ट वगैरह ऐड करना है तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो, दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पर मैं इसी फॉन्ट को यहाँ पर ऐड कर रहा हूँ और इसको थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट कर रहा हूँ, इसको कंट्रोल है, यहाँ पर मैं वाइट तो दिखने में अच्छा लगे। इस तरीके से यहाँ पर मैंने रख चुका हूँ दोस्तों। आप भी इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड पर फूड मेनू, restaurant menu का डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हो। तो दोस्तों आप लोगों का आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, Comment कीजिए, चैनल पर पहली बार आता है सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो पर किसी नए टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए नमस्कार।